Hello students, welcome to Aakash. आज के हमारे इस वीडियो सेशन में हम बात करने वाले हैं statewise NEET couseling का। ओके, चलिए शुरू करते हैं Uttar Pradesh state NEET counselling MBBS and BDS। हम डिस्कशन करने वाले हैं Seat Matrix पे, Cutoff analysis पे एंड काउंसलिंग प्रोसेस पे। ठीक है, सबसे पहले आपको एक ऑफिशियल वेबसाइट गिवन है यहाँ पे और एक ये वाला, दो ऑफिशियल वेबसाइट गिवन है। मैं आपको सजेस्ट करता हूं कि आपका NEET का exam होने के बाद एंड आपके रिजल्ट के बाद आप रेगुलरली इन वेबसाइट को चेक करते रहें। अगर आप यूपी से बिलोंग करते हैं तो भी, अदरवाइज अगर आप किसी और स्टेट से बिलोंग करते हैं बट यूपी में एडमिशन लेने के लिए इंटरेस्टेड हैं तो ठीक है। अभी हम बात करते हैं Uttar Pradesh MBBS seat matrix की। उत्तर प्रदेश में एमबीबीएस के रिगार्डिंग कितने colleges हैं टोटल, कितने प्राइवेट हैं, कितने गवर्नमेंट हैं। ओके, एक मैप आपको स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। उत्तर प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट वाइज जो colleges हैं वो हमने यहाँ पे लिस्टेड कर रखे हैं, एक बार आप देख लीजिए, चाहें तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। डिटेल से रिव्यू हम करेंगे। टोटल colleges की हम बात करते हैं तो 67 colleges हैं। टोटल सीट की हम बात करते हैं तो 9,903 सीट हैं। टोटल गवर्नमेंट कॉलेज की अगर हम बात करते हैं एमबीबीएस के रिगार्डिंग तो वो 35 हैं और टोटल सीट की अगर हम बात करते हैं गवर्नमेंट की तो वो 4,303 है। ठीक है, अगर हम प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की बात करते हैं एमबीबीएस का तो वो 32 है और टोटल प्राइवेट एमबीबीएस सीट की अगर हम बात कर लेते हैं वो 5,600 है हमारे पास यूपी स्टेट में। ठीक है, देखिए एक लिस्ट मैंने शेयर किया है आप लोगों के साथ, आपको स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। ठीक है, ये जो लिस्ट है ये गवर्नमेंट मेडिकल colleges का है कि यूपी में जो गवर्नमेंट मेडिकल colleges हैं ये उनका लिस्ट है। यहाँ पे आपको कॉलेज का नाम देखने को मिलेगा, कॉलेज का सिटी देखने को मिलेगा कि वो कॉलेज किस सिटी में है और उनका टाइप आपको देखने को मिलेगा। बट ये जो लिस्ट है वो कंप्लीट गवर्नमेंट मेडिकल colleges का ही है, तो जो टाइप है वो सब आपको गवर्नमेंट ही मिलेगा। इंटेक आपको देखने को मिलेगा कि कोई भी जो पर्टिकुलर कॉलेज है वो पर्टिकुलर ईयर में कितने बच्चों को एनरोल करता है, मीन्स उसका सीट कैपेसिटी कितना है। ओके, दूसरा लिस्ट है गवर्नमेंट मेडिकल colleges का, आप देख पा रहे होंगे। एंड ये प्राइवेट मेडिकल कॉलेज का लिस्ट है यूपी में। ठीक है, और ये प्राइवेट मेडिकल कॉलेज का दूसरा लिस्ट है। तो आप इन चारों लिस्ट को स्क्रीनशॉट ले लीजिए, सेव कर लीजिए फॉर द फ्यूचर रेफरेंस। ठीक है, काउंसलिंग के टाइम पे ये बहुत बेनिफिशियल होने वाला है आप लोगों के लिए। ठीक है, अभी हम बात कर लेते हैं बीडीएस Seat Matrix का कि उत्तर प्रदेश में बीडीएस के रिगार्डिंग कितने colleges हैं। ठीक है, मैप आपको जैसा कि आप देख पा रहे हैं डिस्ट्रिक्ट वाइज कॉलेज लिस्टिंग आपको मैप में देखने को मिल जाएगी। डिटेल से रिव्यू हम एक बार कर लेते हैं। टोटल colleges कितने हैं हमारे पास बीडीएस के रिगार्डिंग? 26। टोटल सीट कितनी है हमारे पास? 2503। टोटल गवर्नमेंट कॉलेज कितने हैं? 3। टोटल सीट कितनी है? 203। टोटल प्राइवेट कॉलेज कितने हैं हमारे पास? 23। और टोटल सीट कितनी है? 2300। ये जो डेटा है ये बीडीएस colleges का है। ठीक है, लिस्ट मैं आपको दिखा देता हूं एक बार, सेव कर लीजिएगा। डेटा वही आपको इस लिस्ट में मिलेगा, कॉलेज का नाम आपको देखने को मिलेगा, कॉलेज का लोकेशन आपको देखने को मिलेगा, उसका मैनेजमेंट टाइप आपको देखने को मिलेगा और इंटेक आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, ये दूसरा डेंटल लिस्ट है colleges का, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। चलिए अभी हम बात कर लेते हैं cutoff analysis कि 2023 में जो NEET था उसका कट ऑफ क्या रहा था। मीन्स कि अगर आपको गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज यूपी में एडमिशन लेना है तो वहां का कट ऑफ कितना था लास्ट ईयर, ठीक है। U R O P, U R G L, E W O P, E W G L, B C O P, B C G L, S C O P, S C G L, S T O P, S T G L. अभी आप बोल रहे हो कि सर ये सब में ओ पी और जी एल आ रहा है, ये क्या है? तो देखिए ये जो है ओ पी, इसे बोलते हैं ओपन मेरिट, मीन्स कि ये वो सीट है जिनके लिए सब एलिजिबल है, मेल और फीमेल बोथ, ठीक है। बट जीएल ये सिर्फ गर्ल कोटा है, गर्ल अदरवाइज हम इसे बोल सकते हैं फीमेल कोटा, ठीक है। क्योंकि जो यूपी है, यूपी में हर मेडिकल कॉलेज में फीमेल के लिए कुछ पर्टिकुलर सीट है वो रिजर्व्ड है ऑलरेडी, ठीक है। तो उनका जो कट ऑफ है वो जीएल करके, मींस कि यूआरओपी, यूआरजीएल की अगर हम बात करें कि जो जनरल कैटेगरी में जो गर्ल्स के लिए जो कोटा था, ठीक है, उसका जो कट ऑफ था वो कितना गया था, तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं 17,700। और इसी में अगर हम ओपन मेरिट की बात करें तो 18,305, तो वेरिएशन है ना, देख पा रहे होंगे आप, ठीक है। तो जीएल क्या होता है, गर्ल कोटा, फीमेल कोटा, ठीक है। Uttar Pradesh state medical counselling कि उत्तर प्रदेश में जो गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं एंड जो प्राइवेट कॉलेजेस हैं उनका जो सीट का कोटा है वो किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूटेड है, क्या क्या रिजर्वेशंस वहां पे मिलते हैं, उन सब के बारे में डिटेल से डिस्कशन करेंगे हम इस स्लाइड पे, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं जीएमसी का, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज, ठीक है। फी का अगर हम बात कर लेते हैं तो लगभग 18,000 से 90,000 आपको पर एनम पे करना पड़ेगा, कॉलेज टू कॉलेज वेरी करता रहता है फी, ठीक है। तो लगभग आपको कितना पे करना पड़ेगा, 18,000 से 90,000 पर एनम आपको पे करना पड़ेगा अगर आप एडमिशन लेते हैं कहां पे, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में, 85% कोटा के अंडर, not the 15% EIQ quota, ठीक है। अगर हम बात करते हैं एसएफआई का, सेल्फ फाइनेंसिंग इंस्टीट्यूट्स, ठीक है, तो वहां पे सीट कितना है, 100% है। ट्यूशन फी कितना होता है, लगभग 11 लाख से 18 लाख पर एनम। कितना फी है, लगभग 11 लाख से 18 लाख पर एनम। बट जो फी है, जो फी का डेटा है हमारा, वो हमारा लास्ट ईयर का डेटा है। फॉर द लेटेस्ट अपडेट्स कि एट प्रेजेंट में फी कितना चल रहा है वो आपको पर्टिकुलर कॉलेज से ही पता करना पड़ेगा, ठीक है। आई थिंक ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा कि जो फी है वो फैक्ट नहीं होता है, वो वेरी करता रहता है ईयर टू ईयर, ठीक है। अभी चलिए, अभी ये जो डेटा आप देख पा रहे हैं ये रिजर्वेशंस हैं, कहां पे, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस में। तो किस तरीके से हैं देखते हैं। The wards of freedom fighter, इनके लिए ये रिजर्वेशन है। Wards of ex army serviceman, NCC cadets, girls candidates, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स। ठीक है, तो रिजर्वेशंस आपको पता लग गए हैं, सीट के कोटा का डिस्ट्रीब्यूशन आपको पता लग गया है। ठीक है, तो आई थिंक थोड़ा सा इजी हो जाएगा आपके लिए यूपी स्टेट का काउंसलिंग को समझना। ठीक है, प्रोसेस की अगर हम बात कर लेते हैं कि आपका जो एडमिशन है उसका कंप्लीट प्रोसेस क्या रहने वाला है, तो सबसे पहले आपको काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। जैसे ही आपके NEET का रिजल्ट आ जाता है, NEET के रिजल्ट के आने के बाद कुछ टाइम बाद ही हर स्टेट अपने काउंसलिंग के पोर्टल्स ओपन कर देता है रजिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग। तो अगर आप यूपी से बिलोंग करते हैं या यूपी में एडमिशन लेना चाहते हैं तो सबसे पहले आप इस वेबसाइट पे जाएंगे और रजिस्ट्रेशन करेंगे। ठीक है, जो भी डेटा इनपुट ये आपसे लेगा आप फिल कीजिए, जो डॉक्यूमेंट्स ये है रिक्वायर्ड है वो आप अपलोड कीजिए। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद पब्लिकेशन ऑफ स्टेट रैंक। ठीक है, NEET का जो क्राइटेरिया है, NEET का जो एआईआर था उसके बिहाफ पे यूपी स्टेट का एक अपना क्राइटेरिया होता है कि इतने रैंक के बीच में, एग्जांपल हम लेते हैं कि 20,000 से 40,000 रैंक के बीच में जो बच्चे आते हैं उनको हम स्टार्टिंग में एडमिशन दे देंगे यूपी में, अगर वो यूपी से बिलोंग करते हैं तो। ठीक है, कुछ ऐसा उन्होंने क्राइटेरिया बनाया और उन्होंने एक मेरिट लिस्ट बना दिया। अगर आप उस लिस्ट में लिस्टेड हैं, आपका नाम उस लिस्ट में है, तो आपको ऑनलाइन चॉइस फिलिंग करना पड़ेगा आर वन के रिगार्डिंग। कि जो सबसे पहला राउंड वन होगा काउंसलिंग का, उसके लिए आपको चॉइस फिल करना पड़ेगा कि आपको आपका जो डिजायर्ड कॉलेज है वो कौन सा है, आपको कौन सा कॉलेज में एडमिशन लेना है। ठीक है, अलॉटमेंट ऑफ एडमिशन एग्जाम्पल लेते हैं, आपने तीन कॉलेज फिल किए, for an example A B C and D. ठीक है, बट आपका जो NEET का जो एआईआर था एंड जो यूपी स्टेट का जो क्राइटेरिया है उसके बिहाफ पे आपको ये वाला कॉलेज अलॉट हो रहा है। ठीक है, तो आपको ये कॉलेज अलॉट हो जाएगा। ओके, अब ये कॉलेज आपको अलॉट हो गया है। अब आप क्या करेंगे, report to the allotted institutes, means कि जो कॉलेज आपको अलॉट हुआ है, मींस कि आपको सी कॉलेज अलॉट हुआ था, तो आपको इस इंस्टीट्यूट पे जाना है और वहां जाके आपको अपनी एडमिशन फॉर्मेलिटीज पूरी करनी है। बट एडमिशन के टाइम पे number of documents are required. कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं जो रिक्वायर्ड होते हैं, वो डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या होते हैं उनके बारे में हम आगे डिटेल से रिव्यू करेंगे। ठीक है, वीडियो में बने रहिए। सबसे पहले हम देख लेते हैं एलिजिबिलिटी। अभी मैं बात कर रहा था 85% सीट, जो कोटा, जो कोटा रिजर्व्ड है किसके लिए, यूपी के लोगों के लिए। अगर आप यूपी से बिलोंग करते हैं, 85% सीट्स को क्लेम करना चाहते हैं, तो आपकी एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, तो क्या होनी चाहिए? First one, the candidate must have the domicile certificate of UP state. या तो आपके पास यूपी स्टेट का डोमिसाइल सर्टिफिकेट हो, या फिर the candidate must have pass 10th and 12th from the UP state. आपने 10वीं और 12वीं यूपी से किया हो। दो कंडीशंस हैं। पहला कंडीशन, या तो आपका डोमिसाइल हो यूपी से, या फिर दूसरा कंडीशन आपने 10th एंड 12th जो है वो यूपी से किया हो। भले ही आप कहीं और से बिलोंग करते हैं, बट 10th एंड 12th आपका यूपी से होना चाहिए। इन दोनों ही कंडीशन में आप इन 85% सीट्स को क्लेम कर सकते हैं।
ठीक है। And here you can see open state means कि यूपी के प्राइवेट कॉलेजेस में एंड यूपी की डीम्ड यूनिवर्सिटीज में अगर वहां पे हैं तो जो अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं ना, वो कैंडिडेट्स भी एडमिशन के लिए एलिजिबल है। ठीक है, चलिए अभी मैंने आपको बताया था कि एडमिशन के टाइम पे कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको रिक्वायर्ड होंगे, है ना। तो वो डॉक्यूमेंट्स क्या क्या रिक्वायर्ड होंगे? टेंथ एंड ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट आपका, NEET (UG) का marksheet, okay, domicile certificate, category certificate आपका, physically handicap certificate if applicable, passport size photographs, government ID proofs. Okay, ये जो लिस्ट है इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा आप। एडमिशन के टाइम पे डॉक्यूमेंट मस्ट है, ये आपको लेके जाना ही होगा। ठीक है, स्कॉलरशिप की अगर हम बात करते हैं यूपी स्टेट में कि यूपी जो स्टेट है वो अपने स्टूडेंट्स के रिगार्डिंग क्या स्कॉलरशिप प्रोग्राम रन करता है, अगर हम उसके बारे में डिस्कशन करते हैं तो स्कॉलरशिप का नाम है पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम। ठीक है, एंड जो क्राइटेरिया है वो है कि फैमिली का जो एनुअल इनकम है वो दो लाख से कम होना चाहिए। ठीक है, अगर आपको डिटेल्स ज्यादा चाहिए कि कौन सा कैटेगरी एलिजिबल होता है, कितना अमाउंट आपको मिलता है, कौन से कोर्स में आपका एडमिशन होना चाहिए, कौन सा कॉलेज आपका होना चाहिए, गवर्नमेंट में मिल जाएगा या प्राइवेट में भी मिल जाएगा, तो इन सब आपके कंफ्यूजन्स के लिए आप इस वेबसाइट पे जाइए, विजिट कीजिए, यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगा, कंप्लीट डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको इस वेबसाइट पे देखने को मिल जाएगा स्कॉलरशिप से रिलेटेड। ठीक है, सर्विस बॉन्ड्स की अगर हम बात कर लेते हैं, ठीक है, कि यूपी स्टेट जो है उसमें सर्विस बॉन्ड क्या है। सबसे पहले समझिए कि सर्विस बॉन्ड होता क्या है। अब पीछे हमने जब फीस के बारे में डिस्कशन किया था तो जो हमारे जीएमसी थे और जो हमारे एसएफआई थे, इन दोनों की फी में ना एक डिफरेंस था। इसका जो फी था वो लो था, इसका जो फी था वो हाई था। ठीक है, तो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में आपका एडमिशन हुआ। जो सर्विस बॉन्ड होते हैं ना वो हमेशा गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में अप्लीकेबल होते हैं, प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में अप्लीकेबल नहीं होते हैं। ठीक है, तो आपका फी लो था, मींस कि आपने काफी कम फीस पे एमबीबीएस अपना पूरा कर लिया है। तो यूपी गवर्नमेंट आपको क्या बोलता है कि भैया देखो आपने अपना फी कम पे किया, हमने कुछ नहीं बोला, ठीक है, लेकिन अब आपको क्या करना पड़ेगा, आपको दो साल हमारे अंडर एज ए डॉक्टर काम करना पड़ेगा, हम आपकी पोस्टिंग करेंगे, आपको वहां जाना पड़ेगा और आपको अपनी सेवाएं वहां देनी पड़ेगी। ठीक है, अगर आप इसके लिए एग्री करते हैं then well and good, but अगर आप इसको डिनाई करते हैं तो कोई बात नहीं, आपको दस लाख का एक बॉन्ड अमाउंट पे करना पड़ेगा, उसके बाद आप फ्री हो जाते हैं। आप दस लाख गवर्नमेंट को पे कर दीजिए, गवर्नमेंट आपको एनओसी दे देगा। ठीक है, आप कहीं भी जाके अपना बिजनेस कर सकते हैं, अपना हॉस्पिटल ओपन कर सकते हैं या अपनी जॉब कंटिन्यू कर सकते हैं। ठीक है, धन्यवाद। अगली वीडियो में मिलेंगे एक नए स्टेट की काउंसलिंग के साथ। आशा करते हैं जो डिटेल्स हमने आपके साथ शेयर की हैं वो आपके लिए बेनिफिशियल होंगी। Thank you so much.